Hello friends, welcome to my YouTube channel. Aaj ke video में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन दिया है हमारा del square five x plus twelve upon x square plus five x plus six, ये हमारा क्वेश्चन दिया है। पहले इसके हम फैक्टर कर लेते हैं, तो इसको लिख सकते हैं del square into five x plus twelve और इसका फैक्टर ये है एक्स स्क्वायर और फाइव एक्स को तोड़ सकते हैं हम three x plus two x और प्लस सिक्स। अब इसके फैक्टर करते हैं यहाँ से del square into five x plus twelve upon x common ले लिया एक्स प्लस थ्री और यहाँ से टू कॉमन ले लिया एक्स प्लस थ्री। ये हम del square into five x plus twelve और ये फैक्टर हो गए इसके एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस टू, ये इसके फैक्टर हो गए हैं। अब इसको हम पार्शियल फ्रैक्शन में तोड़ते हैं। तो इसको पार्शियल फ्रैक्शन में तोड़ने के लिए क्या तो हम ए बी मान सकते हैं या फिर हम इसको इस प्रकार लिख सकते हैं डेल स्क्वायर, जिसका हमें पार्शियल फ्रैक्शन करना होगा उसको नीचे लिखेंगे और बाकी में इसको हमने इसका हमें पार्शियल फ्रैक्शन करना है, इसको दो जगह तोड़ लेते हैं हम एक्स प्लस टू, इसको तोड़ लिया हम। यहाँ से इनकी वैल्यू निकालेंगे क्या क्या आएगी। अगर हमें एक्स प्लस थ्री के ऊपर की वैल्यू निकालनी है तो हम इसको हाइड करेंगे और यहाँ पर x plus three equal zero यानी x बराबर माइनस थ्री पुट कर देंगे इस इक्वेशन में। तो इस इक्वेशन में इसको छोड़कर इसमें सब जगह हम x equal minus three put करते हैं। अगर यहाँ पर हम पुट करते हैं तो फाइव इंटू माइनस थ्री और प्लस ट्वेल्व अपॉन यहाँ पर पुट करेंगे माइनस थ्री प्लस टू, तो ये हमारी जो वैल्यू निकलेगी माइनस के पंद्रह प्लस ट्वेल्व अपॉन माइनस के वन, तो यहाँ से हमारे माइनस का तीन बचेगा ऊपर और माइनस का वन यानी कि प्लस का तीन, तो यहाँ से हमारी वैल्यू जो निकलेगी वो निकलेगी हमारी प्लस के थ्री। यहाँ की वैल्यू निकालने के लिए हम x plus two equal zero put कर देंगे और यहाँ से x की वैल्यू निकलेगी हमारी माइनस के टू, वो हमें इसमें पुट करनी है, इसको छोड़ के इस इक्वेशन में पुट करते हैं। तो यहाँ पर पुट करते हैं माइनस टू, तो five into minus two plus twelve upon यहाँ पर पुट करेंगे माइनस टू और प्लस थ्री, इसमें पुट नहीं करनी क्योंकि इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अगर इसमें पुट करते हैं तो सब जीरो हो जाएगा, तो इसको छोड़ना है। अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस के टेन हो जाएगा और प्लस के ट्वेल्व अपॉन में प्लस के वन, तो यहाँ से हमारी प्लस की टू वैल्यू आ जाएगी, प्लस की टू। ये हमने इसको पार्शियल फ्रैक्शन में तोड़ लिया है। अब इस पर हम फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर ऑपरेट कर देंगे, तो इसको लिख सकते हैं हम डेल इंटू ये जो हमारा थ्री ये कांस्टेंट है तो यहाँ से लिख देंगे डेल, एक डेल हमने अंदर मल्टीपल कर दिया one upon x plus three और plus two constant del one upon x plus two.
अब इसको डेल को ऑपरेट करने से पहले हम आपको बता देते हैं, अगर हम किसी फंक्शन पर डेल को ऑपरेट करते हैं तो फंक्शन हो जाता है हमारा f of x plus h और माइनस के एफ ऑफ एक्स। एच जो होता है हमारा इंटरवल होता है, हमें इस क्वेश्चन में एच इक्वल वन रखना है, तो हम इसको ऑपरेट करते हैं तो इसको लिख सकते हैं डेल इंटू थ्री कांस्टेंट है, इसमें ऑपरेट किया हमने तो one upon x plus three और हमने इंटरवल लिया वन और function minus one upon x plus three. वैसे ही इसमें plus two into one upon x plus two और प्लस वन और minus function x plus two. अब इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं हम, तो इसको लिख सकते हैं डेल इंटू थ्री, ये हो जाएगा हमारा one upon x plus four minus one upon x plus three plus two one upon x plus three minus one upon x plus two. इसको और सिंप्लीफाई करते हैं तो इसको लिख देंगे हम डेल इंटू, इनका एलसीएम ले लेंगे थ्री इंटू इसका एलसीएम आया एक्स प्लस फोर और एक्स प्लस थ्री, इसकी इधर और इसकी इधर मल्टीपल, तो ये एक्स प्लस थ्री और माइनस का एक्स और माइनस का फोर। वैसे ही यहाँ टू इंटू एलसीएम आ जाएगा एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस टू, इसकी इधर multiple x plus two minus इधर माइनस का एक्स और माइनस के थ्री। अब इसको और सिंप्लीफाई करते हैं तो यहाँ एक्स एक्स कैंसिल, यहाँ बचेगा माइनस का वन और यहाँ पर भी एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर भी माइनस का वन। तो इसको लिखते हैं हम यहाँ पर, ये हो जाएगा हमारा डेल इंटू माइनस का वन बचेगा तो थ्री को अंदर लिया तो माइनस के थ्री अपॉन अपॉन में एक्स प्लस फोर और एक्स प्लस थ्री, और यहाँ पर भी माइनस का बचेगा, माइनस का वन बचेगा क्योंकि प्लस का टू माइनस का थ्री माइनस का वन और ये अंदर मल्टीपल लिया तो माइनस का टू हो जाएगा upon x plus three into x plus two. इस ऑपरेटर को अब इसमें ऑपरेट कर देंगे तो हम इसको आगे करते हैं।
हमने उतार लिया है यहाँ पर, तो अब हम इसको लिख सकते हैं। इसमें हम फिर इसको डेल को ऑपरेट कर देंगे, तो हम इसको लिख सकते हैं माइनस का थ्री कांस्टेंट और डेल को इसमें ऑपरेट करना है तो one upon x plus four और एक्स प्लस थ्री और माइनस के टू कांस्टेंट डेल को ऑपरेट करना है one upon x plus three और एक्स प्लस टू में। तो हम इसको ऑपरेट करते हैं। अब माइनस का थ्री हमने बाहर ले रखा है, इसमें ऑपरेट करेंगे तो क्या होता है हमारा फंक्शन वन अपॉन इसमें एक ऐड होता चला जाएगा वन, ये हो जाएगा एक्स प्लस, इसमें वन ऐड करेंगे और हो जाएगा फाइव और इसमें भी वन ऐड हो जाएगा एक्स प्लस फोर माइनस का one upon x plus four into x plus three. ये हमने शॉर्ट में कर दिया। उसी प्रकार इसमें माइनस के टू बाहर, ये हो जाएगा हमारा one upon x plus four और ये एक्स प्लस थ्री और माइनस के one upon x plus three into x plus two. अब इसको हम और सिंप्लीफाई करते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं माइनस के थ्री इंटू, इसमें क्या करना है, इसमें हम इसका एलसीएम ले लेते हैं तो इसका एलसीएम आ जाएगा हमारा एक्स प्लस फोर दोनों में कॉमन है तो और ये एक्स प्लस फाइव ले लेंगे तो x plus five x plus four दोनों में कॉमन है और एक्स प्लस थ्री। तो इसमें क्या किया हमने, ये तो दोनों में से आ गया, इसकी मल्टीपल इधर इसकी मल्टीपल इधर, यानी एक्स प्लस थ्री और माइनस के एक्स और माइनस के फाइव। वैसे ही इधर करना है हमें माइनस का टू यहाँ और इनका एलसीएम ले लेंगे, इसका एलसीएम आ जाएगा x plus four x plus three दोनों में एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस टू, इसमें एक्स प्लस टू माइनस के एक्स और माइनस के अंदर मल्टीपल माइनस का फोर। अब इसको हम और सिंप्लीफाई करते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं माइनस के थ्री एक्स एक्स कैंसिल और यहाँ बचा माइनस का two upon x plus five x plus four और एक्स प्लस थ्री, इधर बचा माइनस का टू, ये कैंसिल एक्स एक्स कैंसिल और माइनस का टू बचेगा यहाँ पर, माइनस का two x plus four into x plus three into x plus two.
अब इसके अंदर मल्टीपल कर देते हैं हम, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस माइनस प्लस, तो six upon x plus five x plus four into x plus three. इसके अंदर मल्टीपल करेंगे तो माइनस माइनस ये भी प्लस, तो four upon x plus four x plus three और एक्स प्लस टू। ये इसका सॉल्यूशन है। तो कैसा लगा गाइस वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।